कैथल खबर की खबर पर डीसी परशांत पवार ने कड़ा संग्यान लिया है डीसी के आदेश पर सेक्टर 20 की ग्रीन बेल्ट के पारक में सफाई करवा दी गई सफाई ऐसी की एक बार तो पूरे पारक को चमका दिया है जिसका सुबह सेर करने वाले लोगों ने स्वागत किया है और डीसी का आभार भी व्यक्त किया है देखिये क्या थी पारक की स्थीती और अब क्या है हालात क्या बोले सेर करने वाले लोग अब आप सारे करमचारी भी देख रहे हैं ठेकेदार भी देख रहे हैं साफ सफार के अथी है क्य़क्का नहीं कया है मेरा भी चहिन काई चैना है कि जो इसने काया है कि अपने काफी दिन के बाद ही आ हमोश्म खराबगी जैसे लेकिन कल में ने मैंने नियों महने आपने परक में काफी काफी इंप्रुमेंट मिली है गेट भी दुआ बन रहा है चाहः जोड़ जोसपाई बी वही ए प्रिटिक मेरा संजया गोईलाई सेक्टर 20 का निवासियों में पहले सभी दर्शकों को धन्यवाद आज पारक में बहुत सुधार है कल की अपेक्षा कल बहुत ज्यादा मतलब यहां वह था आज जो कार्या हुआ है मैं यह चाहता हो यह निरंतर हो यह यह निगी आज करा और रुग्या उसको तो कोई फायदा निया जी देखो घर तो रोज साफ होना ची एसे पारक भी हमारा एक घर है जब हम सुवेश शाम डेली दोनों टाम आते हैं तो मेरा यह कहना है कि डी सी महोद्या जी को भी यह निरंतर कार्य चले यह निगी आजा चले निरंतर चले आजी पारक में क करिशाय डेकेधा बढ़ गई है स्टेंथ जो है बड़ी है गुमने वालें की तो डी सी ने सुनाइग करी है बिलकुल करेजे डी सी साभने अब सारे करमचारी भी देख रहे है ठेकेधार भी देख रहे है साफ़चा एथी है कबाड उठा दिया सारा देख़़िया भी अक तुर आपका क्या कहना है? क्या नम आपका? ये निगी आजा चले, निरंतर चले